तो दोस्तों आज है 27 जनवरी 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे आप लोगों के रिकमेंडेड कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर आगे वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एनबीएफसी का किंग यानी Bajaj finance लिमिटेड। तो आज लगभग चार बजे के आसपास, मतलब मार्केट क्लोज हो जाने के बाद Bajaj finance लिमिटेड का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ और इसका इंपैक्ट आपको नेक्स्ट डे मतलब सोमवार के दिन जब बाजार ओपन होगा जरूर देखने को मिलेगा। तो चलिए फटाफट हम देख लेते हैं कि इस बार Bajaj finance ने क्वार्टर थ्री में कैसा परफॉर्म किया। तो सबसे पहले दोस्तों आपके सामने मैंने ओपन किया Bajaj finance की क्वार्टर थ्री का कंसोलिडेट फाइनेंशियल रिजल्ट के ऊपर। तो देखिए यहाँ पे तीन अलग अलग क्वार्टर का रिजल्ट है आपके सामने। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो सर्कल किया मैंने करेंट क्वार्टर, ये हो गया आपका लास्ट क्वार्टर और ये हो गया आपका लास्ट ईयर मतलब दिसंबर 21 का रिजल्ट। तो सबसे पहले आ जाता है कि कंपनी का टोटल इनकम। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो Bajaj finance लिमिटेड का इस बार यानी क्वार्टर थ्री में टोटल इनकम हुआ है दस हज़ार सात सौ पचासी करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 22 में हुआ था नौ हज़ार नौ सौ बहत्तर करोड़ रुपए, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे हमें हल्का फुल्का जंप देखने को मिला। ईयर ऑन ईयर पे बात करें तो लास्ट ईयर दिसंबर 21 पे Bajaj finance लिमिटेड का टोटल इनकम हुआ था आठ हज़ार पाँच सौ उनतालीस करोड़ रुपए, यानी देखा जाए दोस्तों ईयर ऑन ईयर पे कंपनी जबरदस्त परफॉर्म किया और काफ़ी अच्छा जंप भी देखने को मिला, चाहे हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें या ईयर ऑन ईयर की बात करें। साथ ही साथ अगर हम बात करें टोटल एक्सपेंसेस, अब देखिए टोटल एक्सपेंसेस भी टोटल इनकम की तरह इंक्रीज देखने को मिला, बट उतना ज़्यादा इंक्रीज भी नहीं हुआ, तो अच्छी बात है। तो देखिए इस बार मतलब क्वार्टर थ्री में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया छः हज़ार सात सौ चौहत्तर करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर में ये नंबर था छः हज़ार दो सौ बीस करोड़ रुपए और लास्ट ईयर पे ये नंबर था मतलब दिसंबर 21 पे पाँच हज़ार छः सौ इकहत्तर करोड़ रुपए, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ और उसके साथ साथ ईयर ऑन ईयर पे भी इंक्रीज देखने को मिला। अब चलिए एकदम सीधा नीचे चल के देख लेते हैं कि एट द एंड कितना प्रॉफिट कमाया कंपनी। तो जैसे कि आप, आप देख सकते हो सारे टैक्स वगैरह बनने के बाद जो भी कुछ बचता है उसे हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या आप बोल सकते हो कि नेट प्रॉफिट कहा जाता है। तो इस बार Bajaj finance लिमिटेड का दोस्तों प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ज़बरदस्त आया। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बार थोड़ा दिखा के रखना चाहता हूँ, इस बार जो टोटल नेट प्रॉफिट कंपनी कमाया है ऑलमोस्ट 40% के आसपास हमें जंप देखने को मिला, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे टोटल नेट प्रॉफिट आया है Bajaj finance लिमिटेड का दो हज़ार नौ सौ तिहत्तर करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 22 में ये नंबर था दो हज़ार सात सौ अस्सी करोड़ रुपए। और लास्ट ईयर पे मतलब दिसंबर 21 पे Bajaj finance लिमिटेड का टोटल नेट प्रॉफिट का नंबर था दो हज़ार एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। यानी अगर देखा जाए दोस्तों हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 40% के आसपास हमें जंप देखने को मिला, मतलब इट्स मैसिव मैसिव तरीके से हमें ग्रोथ देखने को मिला Bajaj finance के नेट प्रॉफिट के अंदर। ठीक जिस वजह से जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर है यानी बेसिक और डाइल्यूटेड उसके अंदर भी काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला, जो कि लास्ट ईयर पे था 35.26 बेसिक का 35.02 डाइल्यूटेड, इस बार बढ़ के हो चुका है 49.20 बेसिक और 48.96 डाइल्यूटेड, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी हमें काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला। तो दोस्तों ये हो गया ultimate result Bajaj finance limited का। कैसे लगा आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अब चलिए दोस्तों सीधा हम चलते हैं चार्ट पैटर्न के ऊपर, वहाँ पे जाके हम डायरेक्टली बात करेंगे सब कुछ।
तो दोस्तों मार्केट में तो आज एकदम ब्लड बथ देखने को मिला, उसके बावजूद भी Bajaj finance में आज कोई बहुत बड़ा गिरावट देखने को नहीं मिला। अच्छी बात है, आज शुरू में Bajaj finance थोड़ा बहुत पॉजिटिव में भी गया था, बीच में हमने देखा था मार्केट जब एकदम से नीचे पहुंच गया था Bajaj finance के अंदर भी थोड़ा नीचे आया था, बट एट द एंड जैसे मार्केट के अंदर थोड़ा थोड़ा रिकवर हुआ, Bajaj finance की शेयर भी ऑलमोस्ट 0.45% ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। ऐसे में दोस्तों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट थोड़ा ध्यान रखना, आज भले ही कंपनी का रिजल्ट अच्छा आया, जैसे कि लास्ट बार भी आया था, ये मत सोचिए कि लास्ट बार खराब आया था इसलिए शेयर के अंदर गिरावट हुआ, ऐसा नहीं। लास्ट अगर आप क्वार्टर टू का रिजल्ट देखोगे, क्वार्टर टू में भी कंपनी जबरदस्त परफॉर्म किया था, उसके बावजूद भी आप देख सकते हो शेयर के अंदर लगातार डाउनफॉल हुआ। उसके पीछे जो एक्चुअल रीजन था, जब मंडे के दिन बाजार ओपन होगा उसके पहले जो बड़े-बड़े ब्रोकरेज कंपनी, ध्यान से सुनना, जो स्पेशली ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनीज है ना, वो जिस टाइप का स्टेटमेंट आएगा Bajaj finance की क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के ऊपर, मतलब जिस टाइप की रेटिंग देगा, पॉजिटिव रेटिंग या नेगेटिव रेटिंग, टारगेट प्राइस जो देगा, उसके ऊपर भी बहुत कुछ यहाँ पे डिपेंड करेगा। तो जिस वजह से मंडे जब बाजार ओपन होगा उसके पहले Bajaj finance के ऊपर कौन से ब्रोकरेज कंपनी कैसा रेटिंग दे रहा है वो भी जानना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए, जब भी कोई अपडेट आ जाएगा इंपॉर्टेंट तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे आज की डेट पे सबसे ज़्यादा गिरावट हुआ, अगर हम अदानी स्टॉक्स को साइड में रखें तो Dixon टेक्नोलॉजी लिमिटेड के ऊपर, Dixon टेक्नोलॉजी लिमिटेड के ऊपर जो गिरावट होगा आज की डेट पे, इसके ऊपर दोस्तों लास्ट डे वीडियो में भी आपको कहा था, जो लोग देखा था उनको मैं भी याद है और जिनको नहीं मालूम मैं स्क्रीनशॉट ऊपर डाल दूंगा वीडियो के ऊपर, ठीक है। Dixon टेक्नोलॉजी के अंदर आज 20% की लोअर सर्किट देखने को मिला। ये बहुत मतलब महीने बोलना भूल होगा, बहुत सालों बाद ऐसा हुआ है Dixon टेक्नोलॉजी के शेयर बीच बीच में आप देख सकते हो जो कि 20% की लोअर सर्किट और एट द एंड क्लोजिंग दिया 18 से 19% गिरावट के साथ। ऑलमोस्ट यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट लेवल आज एकदम बुरी तरह टूट गया और शेयर क्लोजिंग दिया दो हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये पे। तो देखिए इसके पीछे एकदम साफ सुथरा रीजन ये है कि Dixon टेक्नोलॉजी का जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ था उसमें दोस्तों बहुत ही खराबी था। खराबी था मतलब बहुत अलग अलग सेगमेंट वाइज खराब हमें परफॉर्मेंस देखने को मिला। एक तो आप देख लीजिए कंपनी का टोटल इनकम था वो ईयर ऑन ईयर पे गिरा और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी गिरावट देखने को मिला। हो सकता है कि Dixon टेक्नोलॉजी का मार्जिन के अंदर काफ़ी अच्छे इंप्रूवमेंट देखने को मिले, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इंप्रूव हुआ, ईयर ऑन ईयर भी इंप्रूव हुआ, बट अल्टीमेटली क्योंकि टोटल इनकम के अंदर इतना गिरावट हुआ था ना, जिस वजह से जो क्वार्टरली कंपनी का नेट प्रॉफिट था वो काफ़ी कम हो चुका है। और उसके साथ साथ हमने देखा कि वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर, मतलब स्पेशली आप बात करें यूएस के अंदर या अ, अगर हम बात करें यूरोपियन कॉन्टिनेंट के अंदर, जो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट है उसका डिमांड बहुत कम हो चुका है, जिस वजह से Dixon टेक्नोलॉजी का टोटल सेल्स वो भी डाउन हुआ है, क्योंकि कंपनी एक्सपोर्ट ही कुछ नहीं कर पाया, ठीक है। जिस वजह से बेसिकली हमने देखा कि कंपनी का परफॉर्मेंस इस बार काफ़ी ख़राब था। और आज सुबह सुबह जैसे कि मैं आपको बोला था कि ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी हमेशा सुबह सुबह रेटिंग देकर उसको और बर्बाद कर देता है, तो आज सुबह सुबह देखिए फॉरेन जो ब्रोकरेज कंपनी मतलब global brokerage company Credit Suisse ने दोस्तों इसको आप देख सकते हो जो कि पहले रेटिंग दिया था उसको यहाँ पे कट किया, न्यूट्रल का रेटिंग आज की डेट पे दिया, और पहले जो टारगेट प्राइस दिया था चार हज़ार पाँच सौ रुपये का उसको भी कट करके तीन हज़ार तीन सौ में दे चुका है। फिलहाल आज तो ये लेवल भी एकदम ध्वस्त हो चुका, कहीं ना कहीं दोस्तों मार्केट का भी इंपैक्ट हमें देखने को मिला।
नेक्स्ट अगर हम बात करें और एक ब्रोकरेज कंपनी इसको कवर किया और टारगेट प्राइस दिया तीन हज़ार आठ सौ पैंसठ, यहाँ पे भी काफ़ी कट देखने को मिला। साथ साथ दोस्तों कुछ यानी डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनीज ने भी इसका टारगेट प्राइस काट किया, कहीं ना कहीं उसका इंपैक्ट भी आज हमें शेयर के अंदर बुरी तरह देखने को मिल गया। तो Dixon के लिए मैं बोलूँगा कि अभी आपके पास अगर शेयर है बिल्कुल ही सेल मत करना। कंपनी देखिए लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है, कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है वो बहुत ही शानदार है, बस थोड़ा पेशेंस रखिए, कंपनी को टाइम दीजिए। देखिए गिरने में भी टाइम नहीं लगता, बढ़ने में भी टाइम नहीं लगता। इसके पहले भी हमने देखा था ऐसे बहुत बार सिचुएशन क्रिएट हुआ था, जैसे कि आप देख सकते हो शेयर जब ऊपर की तरफ मूव करते हैं कितना रफ्तार से मूव कर रहा था। बस थोड़ा पेशेंस रखिए, कंपनी को टाइम दीजिए, इतना मैं आपको बोल सकता हूँ। बट हाँ, इमीडिएट बाई करने का भी आपको बिल्कुल ही जरूरत नहीं है। जब तक ना शेयर एक स्टेबल पोजीशन पे आए और अपने आप को मेंटेन करे तब तक दोस्तों यहाँ पे थोड़ा बहुत वॉच एंड मतलब वेट एंड वॉच का स्ट्रेटेजी अपनाइए। चलेंगे दोस्तों नेक्स्ट अपडेट पे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। नेक्स्ट बहुत ज़बरदस्त अपडेट है अदानी एंटरप्राइज FPO. जैसे कि आपको मालूम होगा लास्ट डे भी मैं आपको इन्फॉर्म किया था, आज से अदानी एंटरप्राइज FPO मार्केट के ऊपर ओपन हो चुका है। और यहाँ पे दोस्तों कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इंटेंशनली ये सारे चीज़ जो मार्केट के ऊपर हमें लफड़ा देखने को मिला, ये मुझे लगता है कि ये यूएस बेस्ड जो रिसर्च कंपनी है एक इंटेंशनली करने की कोशिश जरूर किया, क्योंकि एफपीओ में जो प्राइस बैंड यहाँ पे फिक्स्ड किया था उसके नीचे लाने का एक प्रयास था और एकदम आप बोल सकते हो कि बुरी तरह अपने प्रयास में जो कि सक्सेस भी हो चुका है। जैसे कि अब आप देख सकते हो अदानी एंटरप्राइज का जो एफपीओ लॉन्च हुआ आज के आज से, उसमें जो प्राइस बैंड रखा था 3112 से तीन हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये। और कहीं ना कहीं दोस्तों आज की डेट पे जो एकदम फ्लॉप हुआ डे वन पे, और भी दो दिन मार्केट में ओपन रहेगा, अब छोड़ दीजिए मंडे ट्यूसडे भी कोई आशा नहीं है अच्छा, क्योंकि आज देख ही सकते हो कि बड़े प्लेयर्स तो यहाँ पे कोई एंट्री नहीं लिया। क्यूआईबी कैटेगरी में जीरो, एनआई कैटेगरी में एकदम ना के बराबर, रिटेल तो छोड़ ही दीजिए, यहाँ पे रिटेल तो मतलब दूर ही भाग रहा है, यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो टू। और एट द एंड अगर हम बात करें आज डे वन की जो अपडेट है जीरो पॉइंट जीरो वन, मतलब सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट सब्सक्रिप्शन हमें आज देखने को मिला। अब इस एफपीओ का साइज़ भी बहुत ज़्यादा है, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप देख सकते हो कि अब देखिए कोई गधा ही होगा जो अभी एफपीओ में अप्लाई करेगा, क्योंकि देखिए आज जो मार्केट प्राइस इसका जो एफपीओ के प्राइस के बहुत नीचे आ चुका है, 18% गिरावट हुआ आज शेयर के अंदर, सत्ताईस सौ रुपये के आसपास शेयर पहुंच चुका है। तो आप समझ सकते हो आपको अगर इन्वेस्ट करना है तो ऑब्वियसली आप यहाँ पे ओपन मार्केट में बाई कर लेंगे, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। लॉन्ग टर्म या जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है ओपन मार्केट में बाई कर लेंगे। अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप बेफालतू यहाँ पे गधे की तरह क्यों, यहाँ पे सीधी सी बात है कि एफपीओ में अप्लाई करेंगे, जिस वजह से यहाँ पे एक फेल करने का मुझे लगता है कि इंटेंशनली एक प्रयास था और वो प्रयास में एकदम से सक्सेस मिल चुका है, क्योंकि इसका जीएमपी जो कि दो चार दिन पहले मैं मंडे के दिन ही ट्रैक कर रहा था, ये सब जो चर्चा हो रहा है मार्केट के अंदर इसके पहले, ठीक है, हमने देखा था इसका जो जीएमपी भी काफ़ी ठीक ठाक चल रहा था, लगभग सौ डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर चल रहा था। आज की डेट पे जैसे ही शेयर के अंदर डाउनफॉल हुआ पूरा खत्म हो चुका है, क्योंकि ऑब्वियसली जो मार्केट प्राइस है वो जो इसका एफपीओ का इशू प्राइस था उसके काफ़ी डाउन आ चुका है। तो आई थिंक यहाँ पे आपको इग्नोर करना बेटर ऑप्शन रहेगा। बाकी दोस्तों और भी बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स है जो कि आगे वीडियो में हम कवर करेंगे। इस वीडियो के वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।